नमस्कार, अपनी जोड़ी में आपका स्वागत है। हमारे प्रोग्राम खास जोड़ी में आज हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड के स्वीट कपल rishi kapoor और neetu singh की। rishi kapoor और neetu singh की लव स्टोरी किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं थी। rishi kapoor उस जमाने में दिल फेंक थे और neetu singh बिल्कुल सीधी साधी। दोनों की मुलाकात बॉबी की शूटिंग के दौरान हुई, जहां नीतू दूसरी कोई फिल्म कर रही थी। rishi kapoor neetu singh की मासूमियत पर फिदा हो गए और वो देश की बाकी लड़कियों की तरह ऋषि के स्टार अंदाज पर फिदा हो गईं। स्क्रीन पर दोनों ने एक साथ जहरीला इंसान में काम किया, जिसके सेट पर rishi kapoor ने neetu singh को खूब सताया और फिर किसी शूटिंग के सिलसिले में विदेश चले गए। वहां से उन्होंने neetu singh को टेलीग्राम के जरिए अपने प्यार का इजहार किया। उन्होंने लिखा, ये सिखड़ी बड़ी याद आती है। इसी बीच इंडस्ट्री में यह चर्चा होने लगी कि neetu singh और rishi kapoor शादी कर सकते हैं। नीतू ने ज्यादातर फिल्में rishi kapoor के साथ ही साइन की थीं। दोनों के प्यार की कपूर खानदान को भी खबर लग गई। राज कपूर ने ऋषि से साफ कह दिया कि अगर वो नीतू से प्यार करते हैं तो शादी भी करें। आइए अब जानते हैं इनकी सगाई का किस्सा। rishi kapoor और neetu singh की सगाई rishi kapoor की फिल्म झूठा कहीं का की रिलीज के दौरान दिल्ली में हुई थी। दिल्ली के एक होटल में rishi kapoor अपने परिवार के साथ किसी रिश्तेदार की सगाई में गए थे। neetu singh अपनी मां के साथ उसी होटल में ठहरी थी। ऋषि की बहन रितु और उनके प्यार के विषय में जानती थी और उन्होंने पहले खुद जाकर नीतू की मां से शादी की बात की और फिर rishi kapoor के पिता राज कपूर ने नीतू की मां के साथ बैठकर सब कुछ तय किया। बात पक्की हुई और 22 जनवरी 1980 को rishi kapoor और neetu singh की धूमधाम से शादी हुई। अब आपको बताते हैं मजेदार वाकया। शादी के समय neetu singh का लहंगा इतना भारी हो गया कि उसे संभालते हुए उन्हें चक्कर आ गया और वो बेहोश हो गईं। वहीं rishi kapoor का भी यही हाल था। आसपास मौजूद लोगों से परेशान rishi kapoor घोड़ी पर चढ़ने से पहले ही चकराकर बेहोश हो गए। थोड़ी ही देर में दोनों को होश आ गया। rishi kapoor और neetu singh की शादी फिल्म इंडस्ट्री की शाही शादियों में शुमार की जाती है। आम लव स्टोरी की तरह rishi kapoor और neetu singh की लव स्टोरी में भी कई मोड़ आए। कपूर खानदान में बहुओं के लिए बहुत सख्त नियम हैं, जिन्हें नीतू ने बखूबी निभाया। जब उन्हें फिल्में छोड़कर गृहिणी बनने के लिए कहा गया तो उन्होंने बिना कुछ बोले अगली साइन की हुई फिल्मों के एडवांस लौटा दिए। इस बात पर विवाद भी हुआ कि उनसे जबरदस्ती फिल्में छुड़वाई गई हैं। इस पर भी वे अपने पति के साथ खड़ी रहीं और सबको फिल्में छोड़ने का कारण अपना निर्णय बताकर चुप करवा दिया। हालांकि एक समय आने पर ऐसी भी खबरें आईं कि नीतू के साथ घरेलू हिंसा हुई और वो पति का घर छोड़ चुकी हैं। बाद में सभी खबरों को खारिज करते हुए वो वापस घर लौट आईं, लेकिन कुछ समय बाद उन्होंने ऋषि से झगड़े की बात कबूल की। नीतू ने कहा कि वो दौर सबकी जिंदगी में आता है, और वो उसे भुला चुकी हैं। दोनों एक दूसरे को बेहद प्यार करते हैं। अपने बच्चों रिधिमा और रणवीर के साथ वो बेहद खुश हैं। तो ये थी rishi kapoor और neetu singh की प्रेम कहानी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।